इस स्कूल का बहुत ही ज़्यादा नाम हो रहा था। धीरे धीरे इस स्कूल में बच्चों की संख्या बढ़ रही थी और जो भी बच्चा इस स्कूल में पढ़ने आता वो एक बार इस स्कूल के क्लासरूम ट्रिपल थ्री में ज़रूर जाता था और फिर उसके बाद वही होता था जो इस स्कूल में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स के साथ होता था। ऐसे ही एक दिन प्रिंसिपल मैम सभी टीचर्स को मीटिंग रूम में बुलाती हैं। बच्चों, मैं अभी बस पाँच मिनट में वापस आ रही हूँ। क्लास से कोई बाहर नहीं जाएगा और क्लास में शोर भी नहीं होना चाहिए, ठीक है? बस अभी आती हूँ। सभी टीचर्स अपनी अपनी क्लास को समझाकर प्रिंसिपल मैम के पास आ जाती हैं। वहाँ एक बहुत बड़ी मीटिंग चल रही थी। सीमा जब सभी बच्चे पढ़ाई कर रहे थे तो वो चुपचाप क्लास से बाहर निकलकर आ जाती है और वो मीटिंग रूम तक पहुँच जाती है और वहाँ जाकर सीमा जो देखती है उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। हाँ, मुझे तो लगा सिर्फ दाल में काला है, लेकिन यहाँ तो पूरी दाल ही काली है। प्रिंसिपल मैम भी चुड़ैल, सभी टीचर्स भी चुड़ैल, सिर्फ इस स्कूल के क्लासरूम ट्रिपल थ्री में ही चुड़ैल नहीं है, यहाँ तो सब चुड़ैल है। यहाँ पर क्या हो रहा है, आखिर ये चाहती क्या है? मुझे इनकी बातें सुननी होंगी। <laughs> तुम्हें पता है अब तक इस स्कूल में कितने स्टूडेंट्स आ चुके हैं? पूरे पाँच सौ। <laughs> जब मैं इस स्कूल में आई तो मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं था कि मैं इतनी जल्दी कामयाब हो जाऊंगी। मुझे तो अभी तक विश्वास नहीं हो रहा कि हम इतनी जल्दी कामयाब हो जाएंगे। <laughs> सभी स्टूडेंट्स हमारे इशारों पर नाचते हैं, सिर्फ और सिर्फ हमारी महान चुड़ैल मोहिनी की वजह से ये सब हो रहा है। अगर वो सभी बच्चों को डरा धमका कर नहीं रखती तो हम अपने मकसद में इतनी जल्दी कामयाब नहीं होते। <laughs> वो इतनी भी महान नहीं है जितनी महान मैं हूँ। मैंने ये सब किया है, उसने नहीं। उसने क्या ही किया है, बस क्लासरूम ट्रिपल थ्री में बैठकर बच्चों को डराकर और धमकाकर ही तो रखा है, बाकी सारा काम तो मैंने ही किया। तुम्हें पता है वो रानी बनना चाहती है, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहती। रानी मैं बनूंगी, सिर्फ और सिर्फ मैं। <laughs> ठीक है ठीक है, जब हमारा मकसद पूरा हो जाएगा उसके बाद सोचेंगे कि हमें आगे करना क्या है। अब आप बताइए कि आपने यह मीटिंग क्यों रखी? <laughs> अरे हाँ, वो तो मैं तुम्हें बताना भूल ही गई। यह लो, सभी अपनी अपनी क्लास के बच्चों को एक एक बूंद पिला देना और उसके बाद हमें सभी स्टूडेंट्स को काली पहाड़ी लेकर जाना है। <laughs> तुम्हें पता है ना, हमें सभी बच्चों को शैतान बनाना है। <laughs> अरे नहीं, मुझे तो लगा था इस स्कूल के क्लासरूम ट्रिपल थ्री की चुड़ैल बहुत अच्छी है, वो बच्चों के भविष्य के बारे में सोचती है, उनका भला चाहती है, लेकिन नहीं, यहाँ तो कोई और ही खेल खेला जा रहा है। इस स्कूल के सभी बच्चों को शैतान बनाने की साजिश की जा रही है। मुझे ये सब रोकना होगा। हाँ हाँ, मुझे इन सब चुड़ैलों को रोकना होगा। मुझे इन्हें इनके मकसद में कामयाब नहीं होने देना। मुझे कुछ भी करके इन्हें रोकना होगा। हाँ हाँ, मुझे इन्हें रोकना होगा। सीमा तुरंत वहाँ से आ जाती है और भागकर अपने क्लास के अंदर बैठ जाती है। सीमा बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी, बहुत ही ज़्यादा वो थर-थर कांप रही थी। तभी सुनैना सीमा से कहती है, सीमा तू कहाँ गई थी? तुझे सुजाता मैम ने तो नहीं देखा, और तू इतनी ज़्यादा डरी हुई क्यों है? क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? सुनैना, पायल, तुम दोनों मेरी बात कान खोलकर सुनो। किसी भी समय सुजाता मैम आ सकती हैं। इससे पहले कि वो हमें बातें करते हुए देखें, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। इस स्कूल में सभी टीचर्स चुड़ैल हैं, यहाँ तक कि प्रिंसिपल मैम भी। उनका एक खास मकसद है, वो सभी बच्चों को शैतान बनाना चाहती है और वो इस क्लास के अंदर आकर सभी स्टूडेंट्स को कुछ पिलाने वाली हैं। तुम्हें वो नहीं पीना। डिटेल मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, ठीक है? बस तुम्हें वो पानी नहीं पीना। प्यारे बच्चों, मैं तुम्हारे लिए पवित्र जल लेकर आई हूँ जो तुम्हें पीना है, और इसे पीने के लिए तुम्हें अपनी आंखें बंद करनी होंगी और तीन बार ये कहना होगा कि हम इसके लिए तैयार हैं। बस, ठीक है? सुजाता मैम के कहने पर सभी बच्चे अपनी आंखें बंद कर कर तीन बार ये कहकर हम इसके लिए तैयार हैं पानी पी लेते हैं। लेकिन सीमा, सुनैना और पायल वो तीनों ना तो तीन बार ये कहती हैं कि हम इसके लिए तैयार हैं और ना ही वो उस पानी को पीती हैं। सुजाता मैम को लगता है कि क्लास के सभी बच्चों ने पानी पी लिया और वो क्लास से बाहर चली जाती हैं। सीमा, इन सभी बच्चों को क्या हो गया है? ये ज़ॉम्बी की तरह क्यों नजर आ रहे हैं? और ये सभी स्टूडेंट्स की आंखें लाल कितनी ज़्यादा खतरनाक लग रही हैं और ये हमें कैसे घूर घूर कर देख रहे हैं। पानी के अंदर ऐसा क्या था जिसे पीने के बाद सभी बच्चे ऐसे हो गए? हमारे पास समय बहुत कम है, हमारे ऊपर किसी को शक नहीं होना चाहिए। हमें इनका खेल बिगाड़ना है। हम एक दिन के लिए काली पहाड़ी पर जा रहे हैं, जैसा कहूँ बिल्कुल वैसे ही करते रहना। किसी को हमारे ऊपर बिल्कुल भी शक नहीं होना चाहिए। किसी को उनके ऊपर शक ना हो, इसलिए जैसे सभी स्टूडेंट्स कर रहे थे वैसे ही वो तीनों भी कर रही थी। वहीं दूसरी तरफ प्रिंसिपल मैम सभी बच्चों के पेरेंट्स को फ़ोन कर कर बता देती हैं कि वो दो दिन के लिए सभी बच्चों को घुमाने लेकर जा रही हैं और उनका अपने बच्चों से कांटेक्ट नहीं हो पाएगा। और जैसा कि उस प्रिंसिपल चुड़ैल ने सोचा था वैसा ही हुआ। बच्चों के पेरेंट्स कुछ भी नहीं कहते और वो सभी चुड़ैल उन सभी बच्चों को बस में बिठाकर काली पहाड़ी के लिए निकल जाती हैं और उन्हें एक गुफा में ले जाती हैं। सीमा और पायल, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। ये गुफा कितनी ज़्यादा खतरनाक है, यहाँ तो चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। कितनी ज़्यादा डरावनी डरावनी आवाज़ आ रही है। अब ये हमारे साथ क्या करने वाली है? क्या हमारी बलि चढ़ाने के लिए हमें यहाँ पर लेकर आई है? नहीं, ये हमारी यहाँ पर बलि नहीं चढ़ाएंगी, यहाँ पर कुछ विधि करेंगी और उसके बाद हमें दोबारा से स्कूल लेकर जाएंगी और क्लासरूम ट्रिपल थ्री में जो चुड़ैल है उसके साथ मिलकर अपना खास मकसद पूरा करेंगी। तुम्हें पता है क्लासरूम ट्रिपल थ्री की जो चुड़ैल है उसके पास एक ताज है जिसे प्रिंसिपल लेना चाहती है। वो सभी चुड़ैल काली पहाड़ी की काली गुफा में बहुत सारी विधियां करती हैं और सभी स्टूडेंट्स भी उन सभी चुड़ैलों का साथ देते हैं और जैसा वो सभी स्टूडेंट्स कर रहे थे वैसा ही यह तीनों भी कर रही थी और इसी तरह यहाँ पर पूरा दिन बीत जाता है और उसके बाद वो सभी चुड़ैल सभी स्टूडेंट्स को स्कूल में वापस लेकर आ जाती हैं और जैसे ही सभी बच्चे स्कूल के अंदर आते हैं वैसे ही उन्हें स्कूल के अंदर से जोर जोर से चिल्लाने की आवाज़ आती है। छोड़ूंगी नहीं, किसी को नहीं छोड़ूंगी। मेरे साथ धोखा, मेरे साथ धोखा, किसी को नहीं छोड़ूंगी, हाँ किसी को नहीं छोड़ूंगी, किसी को भी नहीं छोड़ूंगी। <laughs> सुजाता, यह आवाज़ तो रूम नंबर ट्रिपल थ्री से आ रही है। उस बुढ़िया को क्या हो गया है? इतनी ज़्यादा क्यों बिलबिला रही है? उसे पता नहीं था कि हम काली पहाड़ी पर गए थे। हम ये काम उसी को आज़ाद करने के लिए ही तो कर रहे हैं, फिर वो इतना ज़्यादा शोर क्यों कर रही है? अगर उसका शोर स्कूल से बाहर चला गया तो तुम्हें पता है ना क्या होगा। जल्दी जाओ और उस बुढ़िया को शांत करो।
सुजाता चुड़ैल रूम नंबर ट्रिपल थ्री में जाती है और वो चुड़ैल बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी और जैसे ही सुजाता रूम नंबर ट्रिपल थ्री में जाती है तो वो चुड़ैल सुजाता चुड़ैल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करती है, अपने मुंह से खतरनाक आग निकालती है, उसे जलाने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन सुजाता चुड़ैल उसकी आग से बचकर आ जाती है और वो जल्दी से रूम नंबर ट्रिपल थ्री का दरवाज़ा बंद कर देती है और प्रिंसिपल चुड़ैल को सब बताती है। <laughs> चुड़ैल मोहिनी बहुत ही ज्यादा गुस्से में है, वो अपने मुंह से खतरनाक जहरीली आग निकाल रही है। उसके वार से मैं बहुत ही ज्यादा मुश्किल से बच कर आई हूँ। उन्हें क्या हो गया है? क्या आपने उन्हें बताया नहीं था कि हम काली पहाड़ी पर जा रहे हैं? वो इतना ज्यादा गुस्सा क्यों कर रही हैं? उनका गुस्सा खतरे से खाली नहीं। जल्दी से जाइए और उन्हें संभालिए। मैं वहाँ जाना नहीं चाहती थी, अभी उसका सामना नहीं करना चाहती थी, लेकिन अब मुझे जाना ही होगा, जाना होगा मुझे। प्रिंसिपल चुड़ैल रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल से मिलने के लिए रूम नंबर ट्रिपल थ्री में जाती है। तुझे क्या हो गया है? तू इतनी ज़्यादा क्यों भड़क रही है? मैंने तुझे पहले ही सब बता दिया था कि मैं क्या करने वाली हूँ और क्या नहीं, फिर तुझे गुस्सा किस बात पर आ रहा है? मैंने तुझसे कुछ भी नहीं छुपाया, बता किस बात पर तुझे गुस्सा आ रहा है? मुझे सब पता चल चुका है, तू मेरा ताज चुराकर चुड़ैलों की रानी बनना चाहती है, लेकिन मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूंगी। चुड़ैलों की रानी सिर्फ और सिर्फ मैं बनूंगी, मैं। जल्द से जल्द मुझे यहाँ से आज़ाद करो, वरना मैं सब तबाह कर दूंगी, सब तबाह कर दूंगी। <laughs> चुड़ैलों की रानी मैं बनना चाहती हूँ, इस दुनिया पर राज करना चाहती हूँ, सबको अपना गुलाम बनाना चाहती हूँ और इसके लिए मैंने तुझसे ज़्यादा मेहनत की, तुझसे ज़्यादा काम किया। तूने क्या ही किया है इस रूम के अंदर कैद? तूने सिर्फ और सिर्फ बच्चों को डराया है, धमकाया है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं किया, इसलिए ज़्यादा हक मेरा बनता है, तेरा नहीं। चुड़ैलों की रानी सिर्फ और सिर्फ मैं बनूंगी, मैं। <laughs> मैं जानती थी एक दिन तू अपना असली चेहरा मुझे ज़रूर दिखाएगी, इसलिए तूने मुझे यहाँ से नहीं निकाला ना। तुझे पता है यहाँ रहकर मैंने सभी बच्चों को कैसे डराया, कितना धमकाया, तभी वो तुम्हारे इशारों पर नाचते रहे, वो इस स्कूल में पढ़ने आते रहे और सभी बच्चों के माता-पिता को ये लगता रहा कि उनके बच्चे कितनी अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं और इस स्कूल का इतना नाम हुआ सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से। इसलिए चुड़ैलों की रानी तो सिर्फ मैं ही बनूंगी, मैं।
अगर मैं चाहूँ तो तुझे रूम नंबर ट्रिपल थ्री से कभी आज़ाद ना करूँ, लेकिन अगर तुझे आज़ाद नहीं किया तो मैं अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाऊंगी। तुझे आज़ाद करने के बाद, अपने मकसद में कामयाब हो जाने के बाद तुझे तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगी, ऐसा सबक सिखाऊंगी कि तू रानी तो क्या नौकरानी बनने के लायक भी नहीं बचेगी। मैंने ये सब कुछ चुड़ैलों की रानी बनने के लिए किया, इस दुनिया पर राज करने के लिए किया। अगर ये सब मुझे नहीं मिलेगा तो तुझे भी नहीं मिलेगा। मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, मैं तुझे चुड़ैलों की रानी नहीं बनने दूंगी। और इस तरह से दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा भयंकर लड़ाई होती है। सीमा चुपके से रूम नंबर ट्रिपल थ्री में जाती है और वो उस चुड़ैल का ताज चुरा कर लेकर आ जाती है। वहीं दूसरी तरफ सभी टीचर्स प्रिंसिपल चुड़ैल का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल प्रिंसिपल चुड़ैल को मार देती है और उसके बाद ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने की आवाज़ आती है, बहुत ही ज़्यादा भयंकर। सीमा, यहाँ क्या हो रहा है? अब क्या होने वाला है? कुछ नहीं होगा, बस अब सब ठीक होने वाला है। मैं चुड़ैल मोहिनी का ताज चुरा कर लेकर आ गई हूँ। हमने इस स्कूल से जाने से पहले जो प्लान बनाया था वो पूरा हो गया है। दोनों के बीच लड़ाई हो गई है और मोहिनी चुड़ैल ने प्रिंसिपल चुड़ैल को मार दिया है। अब वो अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो पाएंगी। बस हमें कुछ भी कर कर इन सभी स्टूडेंट्स को ठीक करना है और इन सभी चुड़ैलों को सबक सिखाना है। <laughs> तुम तीनों, इसका मतलब तुमने पानी नहीं पिया था, तुम तीनों ड्रामा कर रही थी, तो तुम हमारे बारे में पहले से सब जानती थी। यह सब तुमने किया है ना, यह सब तुमने किया है ना। मैं तुम तीनों को छोड़ूंगी नहीं, छोड़ूंगी नहीं, मैं तुम तीनों को कच्चा चबा जाऊंगी। <laughs> चुड़ैल टीचर, रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल को तो हमने बहुत अच्छी तरह से भड़काया। देखो <laughs> इस स्कूल की प्रिंसिपल चुड़ैल को उसने मार दिया, तुम्हारे सरदार को। अब तुम्हारी बारी है, तुम हमारा बाल भी बांका नहीं कर सकती क्योंकि रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल का ताज हमारे पास है। <laughs> यह तुम क्या कह रही हो? ऐसा नहीं हो सकता। ताज, ताज तुम्हारे पास नहीं हो सकता। हाँ, तुम्हारे पास ताज नहीं हो सकता। हाँ, हमारे इतने सालों की मेहनत, इतने सालों की तपस्या, इतने सालों की मेहनत, तो, तो तुम ऐसा नहीं कर सकती, ऐसा नहीं कर सकती। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। और ऐसा कहकर सुजाता चुड़ैल तीनों को हवा में लटका देती है, लेकिन वो उन्हें मार नहीं सकती थी क्योंकि उनके पास रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल का ताज था जो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। और रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल उस रूम से बाहर आ जाती है। मोहिनी चुड़ैल, एक कदम और नहीं, अगर तूने बच्चों को नुकसान पहुंचाया तो तुझे तेरा ताज कभी नहीं मिलेगा। तुझे पता है तेरा ताज कहाँ है? मेरे पास। ये तो क्या कह रही है, मेरा ताज तेरे पास है?
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है ठीक है, मैं किसी को नहीं मारूंगी, मुझे मेरा ताज वापस करो। सुजाता चुड़ैल, इस लड़की को नीचे उतारो, मुझे मेरा ताज चाहिए। सुजाता चुड़ैल सीमा को नीचे उतार देती है और उसके बाद सीमा ताज लेकर आ जाती है और सीमा रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल के सामने ही उस ताज को आग में जलाकर राख कर देती है और जैसे ही ताज जलता है वैसे ही रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल भी जलकर राख हो जाती है और उसके बाद सभी स्टूडेंट्स चुड़ैलों के वश से बाहर आ जाते हैं, वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और अपने सामने इतनी सारी चुड़ैल को देखकर सभी स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं। सीमा, सुनैना और पायल उन सभी चुड़ैलों को रस्सियों से बांध देती हैं और सभी बच्चों के पेरेंट्स को स्कूल में बुलाती हैं। सभी बच्चों के पेरेंट्स इतनी सारी चुड़ैलों को देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं और उसके बाद सीमा सभी को एक एक कर कर स्कूल में होने वाली घटनाओं के बारे में बताती है। आपको पता है यहाँ पर पढ़ाई के नाम पर क्या खेल खेला जा रहा था? काली शक्तियों को बढ़ावा दिया जा रहा था, काली शक्तियों के लिए काम किया जा रहा था। ये हम सभी स्टूडेंट्स को शैतान बनाकर इस दुनिया पर राज करना चाहती थी। तुमने कभी स्कूल में आकर ये नहीं देखा कि तुम्हारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है, तुम्हारे बच्चे कैसे जी रहे हैं। बस तुम्हें तो रिजल्ट अच्छा मिल जाता तो तुम खुश हो जाते कि तुम्हारे बच्चे अच्छे पढ़ रहे हैं। कभी तुमने उनकी ज़िंदगी में झांक कर नहीं देखा कि क्या हो रहा है, वो इतने उदास उदास क्यों रहते हैं, इतने खामोश क्यों रहते हैं। बस तुम्हें तो रिजल्ट अच्छा मिल जाता और खुश हो जाते, बच्चों की ज़िंदगी से कोई मतलब नहीं। हमें माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हमारे बच्चे इन चुड़ैलों के बीच थे और वो शैतान बनने वाले थे, कितना बड़ा अनर्थ होने वाला था। यह सब कुछ सीमा की वजह से हुआ है। अगर सीमा समझदारी से, होशियारी से काम नहीं करती तो रूम नंबर ट्रिपल थ्री की चुड़ैल नहीं मरती और हम कभी आज़ाद नहीं होते। उन सभी चुड़ैलों के ऊपर पवित्र जल डाला जाता है और उस पवित्र जल से वो सभी चुड़ैल भी जलकर राख हो जाती हैं और इस स्कूल को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाता है, क्योंकि इसके अंदर चुड़ैलों की आत्माएं थी और इस स्कूल की जगह गांव वाले एक दूसरा स्कूल बनाते हैं जिसमें अब सभी बच्चे पढ़ने जा रहे थे। सभी बच्चे सीमा की बहुत ही ज़्यादा प्रशंसा करते हैं क्योंकि उसी की वजह से आज वो आज़ाद हुए थे।